की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पश्टिम एशिया से अपना बुर्या बिस्तर समेट रहा है ये रपोट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्यान सामने आ गया है युद्ध के सब्तर दिन बाद बता चल गया है कि खुद इरान ने इस्रेल और अमेरिका के खलाव अपनी रणमीटी से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलवार क्या होगा, कहां होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेशया में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इस्रेल रोग पाईगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इस्रेल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि Islamic Revolutionary Guard, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत शोटी है इरान का मकसर इस्रेल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इस्रेल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरफ वंस्ते चले जाएं इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल घाजा से शुरू होकर इस्रेल के पडूसी देशों लेबनान, सीरिया, इराक और इस्रेल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान घाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंती संगटन हेजबुला से भी इस्रेल पर हमला करवा रहा है और इस्रेल के दूसरे बडूसी देश, सीरिया में तो खुद इरान मौचोद है उसने वहां से इस्रेल को गेर रखा है सीरिया और इस्रेल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अर्क्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंट सिस्टम पश्चन एशिया में तानाद किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरैल के पीछे छोड़ दिया हूथी विद्रोहि फिलिस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरैल पर मिसाइल छोड़े जा रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौजूद लाल सागर को भी जंग का अखाड़ा बना दिया है। वो वहाँ से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं। हूथी विद्रोहियों ने कसम खाई है कि जब तक इसरेयल घाजा में शांत नहीं होगा, तब तक लाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा। हूथी लड़ाके लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं कि खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तोबा कर ली है। इस वज़े से एशिया से योरप और योरप से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफरीकी महाद्वीब का लंबा चोड़ा चक्कर लगाना पड़ रहा है, जिससे सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पड़ने लगा है। इस द्रोहियों ने ड्रोन से ऐसे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में 15 ड्रोन मार के रही है। और पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपज़ा अमेरिका को जीत दिला पाएगा, क्या अमेरिका इराक में टिक पाएगा, क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया, या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया, क्या अमेरिका करोणों डॉलर खर्च करके लिबनान या यमन में कुछ हासिल कर पाया या फिर उसे हार कर मैदान शोड़ना पड़ा इरान के मेजर जनरल ने अमेरिका पर जो सवाल उठाय वो एहम है अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी मगर दो दशकों में भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पाया तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इस्रेल के खिलाफ अपना हत्यार बनाना चाहता है क्या खाजा को इस्रेल के लिए अफगानिस्तान बना देगा इरान क्या इरान इस्राइल का वही हश्र करने वाला है जो एराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्योतों के बाद अमेरिका सुपर पावर पन करोबरा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है जैपूर से बड़े कावर आपको बता दे जेजेयम यानि की जल जीवन मिशन में ब्रस्चाचार का महा बड़ा कुलासा हुआ है एन जेजेयम की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्चाचार का कुलासा हुआ है एन जेजेयम की थीम ने की थी मामले की जांस रिपोर्ट में ब्रस्चाचार और आणियमें तताओं से परदा फास हुआ है बेहत घटिया गुरुवत्ता सामागरी लगाये जाने का खुलासा हुआ केजर की थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन्स के निर्देशों की धज्जिया उड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहें बीच में जैपुर से बड़ी खबर जेजेएम के कारियों में कई चौकारे वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है डी पी आर में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वाल्टी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुपतान किया गया है जहां स्रिपोर्टर में भारी आने मताओ का एक बड़ा खुलासा हुआ है एन जेजेएम की टीमों ने पेश की है जेजेएम की कामकास की रिपोर्ट और इस खबर पर हमारे समधाता राकेश जुड़े है राकेश आखिरकार खुलासा होई गया जेजेएम की कारियों में कई ऐसे एहम खुलासे हुए है एक महा भ्रस्टाचार का पॉल अब सामने आ गया है राकेश बिल्कु देखिए जिस तरीके से न्यूच 18 लगातार जल जीवन विसन में भ्रस्टाचार के मामले उजागर करता रहा है उसके बाद राश्टिय जल जीवन विसन जो केंदर सरकार की एक बहुत बड़ी एजेंसी है उसने इस जल जीवन विसन के कारियों की समिक्षा की है और जो रिपोर्ट आई है वो बेहत चौकाने वाली है चुकि पिसली सरकार ने राजिस्थान में जो जल जीवन विसन के कारी करवाए गए हैं उन कारियों में बहुत बड़े पैमाने पर भ्रस्टाचार हुआ है यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चौकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के पाइपों की गुर्वत्ता भी जांच नहीं की गई और रनिंग विलो का ही ठेकेदारों को भुक्तान कर दिया गया यानि जहां पाइप जो लोहे का जिहां बिजाइन और अप्रूवल का जो एक कंसक्त होता है ड्राइंग डिजाइन उसको बिना अप्रूवल के ही निर्माण कायरी शुरू किये गए जो नीव रखी गई जल जीवन मिशन के काइरियों की उनमें भी फ्रस्टाचार सामने आया है जल जिवन मिशन के कारियो के लिए एंजे जिम की टीम ने राजस्थान के कई जिलों का दोरा किया उन तमाम जिलों में जब जाच की गई तो ये सामने आया है कि रश्टा चार में सिर्फ ठेकदारी सामिल नहीं थे बलकि जलदाए विभाग के उच अधिकारी भी सामिल थे क्योंकि जिस तरीके से भु लेकिन यहां राजस्थान में जो निर्माड करी हुए हैं उनकी जाच के लिए Ènd्पारि के लिए मैन पावर ही नहीं था यानी बिना टारियों की गुनवत्ता बिना निरूमाड सामगरी की गुनवत्ता की जाच के ही जो अधिकारियों ने ठेकदारों को दिलोका किया है इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिन फर्मों को ब्लैक लिस्ट होना चाहिए था एंजे जेम की टीम ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि ऐसे ठेकेदारों के को जो विभाग के अधिकारी और संब्देट एजिंसिया हैं उनों ने जो है कही न कहीं बचाया है औ या कुछ महाँ पर होना चीए था कितर की गुनवत्ता मेंटेन करनी चीए थी वो भी उन फैक्ट्रियों में नहीं पाई गई तो लगाई गई निर्मान सामगरी में तो बिलकुल ही नहीं पाई गई यानी इसका मतलब यह है कि इतना बड़ा बड़े सीमा पर ब्रस्टाच का महाकुलासा हुआ है नैशनल यानि की केंद्र जल जीवाल मिशन ने